दोस्तों नमस्कार, अगर आपकी विंडो 10 में भी password नहीं लग रहा है, अगर आप अपने password को reset करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। दोस्तों जैसे आप सामने देख सकते हैं, यहाँ पर जो मेरा password है मैं उसको लगा रहा हूं, उसके बाद भी यहाँ पर ये password नहीं लग रहा है, इनकरेक्ट password बता रहा है। आप देख सकते हैं यहाँ पर the pin is incorrect try again, ठीक है। तो ये बहुत सारे लोगों को ये प्रॉब्लम आती है, तो आप इसको reset कैसे कर सकते हैं आज की इस वीडियो में आपको समझाने वाला हूं, बताने वाला हूं, ठीक है। वीडियो को आप एंड तक देखिए तभी आप समझ पाएंगे। सभी दोस्तों से गुजारिश, अगर FeatureTech यूट्यूब चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक भी जरूर करें। तो दोस्तों आइए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों जैसे आप यहाँ सामने देख सकते हैं, यहाँ पर मुझे ये ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पर मैं बार बार ट्राई कर रहा हूँ password, वो इनकरेक्ट password बता रहा है। तो यहाँ पर आ रहा है to try again reset your device, ठीक है। तो ये reset करने के लिए बोल रहा है, तो आप इसको reset कैसे करेंगे वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले क्या है, आपको शिफ्ट का जो बटन होता है उसको प्रेस कर लेना है। प्रेस करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं साइड में आपने यहाँ पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपके पास reset का ये ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। साइड में सिंपल आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे इसके ऊपर क्लिक करेंगे, जो शिफ्ट का बटन है उसको भी आपको प्रेस करके ही रखना है। तो उसके बाद ही आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह से यहाँ पर ये आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपने थोड़ा वेट करना है। जैसे आप यहाँ पर वेट करेंगे उसके बाद यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरह की स्क्रीन आ जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर आ रहा है चूज एन ऑप्शन, ठीक है। तो यहाँ पर आपके पास पांच ऑप्शन आ जाते हैं। तो यहाँ पर आपने ट्रबल शूट के ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आपने इसके ऊपर क्लिक किया उसके बाद यहाँ पर आपके पास दो ऑप्शन आ जाते हैं। यहाँ पर आपने reset this PC के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस यहाँ पर आ जाता है। अब यहाँ पर आपके पास दो ऑप्शन आ जाते हैं, कीप माई फाइल और उसके बाद आ जाता है रिमूव एवरीथिंग, ठीक है। तो आपने इसके ऊपर क्लिक करना है रिमूव एवरीथिंग, ठीक है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करिए उसके बाद यहाँ पर आपने थोड़ा वेट करना है, कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, यहाँ पर ब्लैक हो जाएगा एकदम से। उसके बाद यहाँ पर आपका लैपटॉप दोबारा से ऑन हो जाएगा। यहाँ पर आपने थोड़ा वेट करना है क्योंकि यहाँ पर आपको थोड़ा टाइम लगेगा, अभी आपकी विंडो ओपन हो पाएगी। तो यहाँ पर हम थोड़ा वेट कर लेते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर जैसे वेट करने के बाद यहाँ पर आपके पास आ चुका है reset this PC. तो यहाँ पर आपके पास दो ऑप्शन आ चुके हैं, ठीक है। अब यहाँ पर नीचे जो नीचे का जो ऑप्शन है लोकल, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको गेटिंग थिंग्स रेडी, ठीक है। तो यहाँ पर आपको थोड़ा वेट करना है।
उसके बाद यहाँ पर दे सकते हैं reset this PC, यहाँ पर आपके पास दो ऑप्शन आ जाते हैं, जस्ट रिमूव माई फाइल, उसके बाद फुली क्लीन द ड्राइव, ठीक है। तो यहाँ पर आपने क्या करना है, सबसे टॉप वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है, जस्ट रिमूव माई फाइल्स, ठीक है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा। तो यहाँ पर हम थोड़ा वेट कर लेते हैं, उसके बाद ये आपकी विंडो यहाँ पर ओपन हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर हम थोड़ा वेट कर लेते हैं। दोस्तों सभी से गुजारिश है, अगर आपने अभी तक हमारे FeatureTech यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, वीडियो को लाइक करना ना भूलें। दोस्तों जैसे आप यहाँ सामने देख सकते हैं reset this PC, उसके बाद यहाँ पर आपके पास एक ऑप्शन आ जाता है reset का, ठीक है। तो आपने सिंपली इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पर अब भी आपको थोड़ा वेट करना होगा, क्योंकि यहाँ पर आपको यहाँ पर एक हुआ है, जब ये सौ तक हो जाएगा तभी आपकी विंडो ओपन हो पाएगी यहाँ पर। तो यहाँ पर आपको थोड़ा वेट करना होगा। तो चलिए हम यहाँ पर थोड़ा वेट कर लेते हैं। दोस्तों जैसे आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ पर 96 हो चुका है। तो जैसे यहाँ पर 100 हो जाएगा उसके बाद जो हमारी विंडो है वो ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पर देख सकते हैं 99 हो चुका है। तो यहाँ पर हम थोड़ा वेट कर लेते हैं। तो जैसे यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर 100 कंप्लीट हो चुका है और हमारा लैपटॉप ऑफ हो चुका है, यानी कि स्क्रीन बंद हो चुकी है, दोबारा से यहाँ पर ओपन हुई है। तो यहाँ पर देख सकते हैं अब आपके पास कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा नया। तो यहाँ पर आपको थोड़ा वेट करना है, क्योंकि जैसे आप सभी जानते हैं कि विंडो ओपन होने में थोड़ा टाइम लगता है। तो यहाँ पर हम थोड़ा वेट कर लेते हैं। तो दोस्तों जैसे आप यहाँ देख सकते हैं कुछ इस तरह का ये नया पेज ओपन हो चुका है आपके सामने, इंस्टॉलिंग विंडोज़। तो यहाँ पर आपको थोड़ा वेट करना है। जैसे आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ पर इंस्टॉलिंग विंडो एक हो चुका है। उसके बाद यहाँ पर जैसे सौ हो जाएगा उसके बाद ही आपके पास यहाँ पर नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा आपके सामने। तो यहाँ पर थोड़ा वेट करना है आपने। फ्रेंड्स जैसे आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ पर 96% हो चुका है। जब तक यहाँ पर 100 तक नहीं होता है तब तक हमको यहाँ पर थोड़ा वेट करना होगा। तो यहाँ पर हम 100 होने देते हैं, उसके बाद ही आपके पास नेक्स्ट पेज ओपन होगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि ये 100 तक कंप्लीट हो गया है, जस्ट ए मोमेंट। तो यहाँ पर आपको थोड़ा वेट करना है, यहाँ पर आपके पास एक नया पेज ओपन होकर आ जाएगा। तो फ्रेंड्स जैसे आप यहाँ देख सकते हैं आपके पास यहाँ पर एक नया पेज ओपन आ चुका है।
a touch of Wi-Fi there, and we'll have your PC ready for all you plan to do. Use your voice or the keyboard along the way, and if you'd like me to stay quiet, just select the little microphone icon towards the bottom of your screen. If you need an assistive screen reader, press the Windows, Control, and Enter keys at the same time to turn on Narrator. Okay, enough intro. Let's dig in. Your region is set to the United States. Is that right?
तो यहाँ तो यहाँ पर आपको यस कर देना है। उसके बाद यहाँ पर थोड़ा वेट करना है। उसके बाद आपके पास एक नया पेज आ जाएगा।
Your keyboard is set to US. Want to stick with that?
तो यहाँ पर भी आपने यस कर देना है,
Do you also type with another keyboard layout?
स्किप कर देना है।
Now let's get you connected to a network. That way you can get updates, apps, and cat videos as soon as possible. How about the first one on the list? Want to use that one?
तो यहाँ पर आपने कनेक्ट कर देना है इसको और यहाँ पर कनेक्ट के ऊपर क्लिक कर देना है।
Mission accomplished. You're all linked up.
Next,
Next up, the legal stuff. In short, you'll need to select Accept to use Windows. You can decline, but then, you know, no Windows.
उसके बाद यहाँ पर आपके पास एक ऑप्शन है एक्सेप्ट का, इसके ऊपर क्लिक कर देना आपने।
Type your email address or phone number, then follow the instructions to sign in. I'll catch up with you once that's done.
तो फ्रेंड्स जैसे आप यहाँ देख सकते हैं कि जो हमारी आईडी और password था वो reset हो चुका है। अब आप यहाँ पर न्यू password क्रिएट कर सकते हैं और यहाँ पर आप न्यू अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं, जैसे यहाँ पर लिखा है क्रिएट अकाउंट, ठीक है। तो यहाँ पर आपने क्रिएट अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ से आप न्यू अकाउंट बना सकते हैं। उसके बाद जो भी आप अकाउंट बनाना चाहते हैं वो रख सकते हैं। उसके बाद ही आपकी विंडो ओपन हो जाएगी। तो इस तरीके से आप अपने password को reset कर सकते हैं Windows 10 में। तो ये था गाइज पूरा प्रोसेस कैसे आप अपने आईडी के password को reset कर सकते हैं आप Windows 10 में। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक जरूर कर देना। FeatureTech यूट्यूब चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। कोई प्रॉब्लम आती है तो वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर सकते हैं, हम आपकी पूरी हेल्प करेंगे। वीडियो देखने के लिए गाइज आप सभी का धन्यवाद।